उनका प्यार और फिक्र हमेशा मेरे साथ रहता है। भूषण ज्वेलर्स, अनमोल रिश्तों के लिए।
जे सी सी की आज जो बैठक थी, मुझे लगता है कि काफ़ी समय के बाद ये हुई। तकरीबन इस सरकार में तो चार साल का समय हो चुका है भाजपा की सरकार को, तो मुझे याद नहीं कि चार साल में ये कभी बैठक हुई है। तो इसमें जो हमारे सरकारी मुलाजिम थे, जो कर्मचारी भाई हैं, जो तकरीबन ढाई लाख के करीब संख्या है हिमाचल प्रदेश में, उनकी एक बहुत पुरानी मांग थी। काफ़ी समय से उनके ड्यूज़ थे, उनके जो ड्यूज़ बनते थे वो पेंडिंग थे। लेकिन आज सरकार ने ये बैठक की। मैं मैं समझता हूँ कि एक तरह से अगर इसको मैं देखूँ अपने नज़रिए से, तो ये एक लोकतंत्र की जीत है कि जो परिणाम अभी आए हैं बाई इलेक्शंस के, उसके बाद सरकार जिस तरह से चारों सीटों में भाजपा की हार हुई है, तो निश्चित तौर पे सरकार दबाव में है और दबाव में उन्होंने ये फैसला लिया है कि अब हर वर्ग को खुश करने का जो एक काम ये करेंगे। और ये काम तकरीबन तीन चार साल पहले हो जाना चाहिए था। रेगुलर मीटिंग्स होनी चाहिए थी, हर साल होनी चाहिए थी। जो सरकारी मुलाजिम के जो हक बनते हैं टाइम टू टाइम उनको वो मिलने चाहिए थे। ये ऑलरेडी बहुत डिले हो चुका था, लेकिन आज ये हुआ है अगर छः साल के बाद, तो हम इसके स्वागत करते हैं कि इसके अच्छे परिणाम आए, ऐसी उम्मीद करते हैं कि जो इसमें फैसले हो उसको अमली जामा पहनाया जाए और लोगों को, कर्मचारियों को उनके हित जो होने चाहिए वो सुरक्षित होने चाहिए, उनकी जो मांगे हैं वो मानी जानी चाहिए और उसके ऊपर जो है इम्प्लीमेंट होना चाहिए। ये इसमें देखने वाली बात होगी। कॉन्ट्रैक्ट का जो पीरियड था, पिछली कांग्रेस की सरकार ने इसको पाँच साल से तीन साल किया था कि जो भी कर्मचारी तीन साल तक कॉन्ट्रैक्ट में अपना पूरा समय करेगा उसको हम रेगुलराइज करेंगे। तो वो पॉलिसी हमारी कांग्रेस सरकार की बनाई हुई थी। आज अगर चार साल बाद उसमें ये इलेक्शन ईयर है, ये पांचवा जो साल होता है वो इलेक्शन का समय होता है। इस वक्त जो फैसले लिए जाते हैं ज़्यादातर फैसले ज़मीनी स्तर तक उतरते नहीं हैं, पहुंचते नहीं हैं, इम्प्लीमेंट नहीं होते हैं। क्यों पाँचवें साल में अगर आपको होश आती है तो ये होश आने का कारण मैंने बताया कि क्यों है। लेकिन अगर इन्होंने इसको तीन साल से कॉन्ट्रैक्ट का पीरियड अगर दो साल किया है, हम इसका स्वागत करते हैं और इसको जल्दी से जल्दी इसको इम्प्लीमेंट हो। जो लोग उसके दायरे में आते हैं उनको जल्दी से जल्दी रेगुलाइज किया जाए, जिस भी महकमे में है, जिनका दो साल का कार्यकाल पूरा हो चुका है। अभी तो मुझे लगता है कि तीन साल का कार्यकाल भी लोगों का पूरा हो गया होगा, उनको भी, और जो दो एक साल का जो इसको रिलैक्स किया है उनको भी इसका फ़ायदा मिलना चाहिए। लेकिन केवल ये घोषणा नहीं होनी चाहिए कि आपने मीटिंग में बोल दिया, कागज़ों में हो गया, फाइलों में हो गया। इसका जो है कर्मचारी भाइयों को इसका असलियत में इसका फ़ायदा होना चाहिए।
आउटसोर्स।
ये एक बहुत बड़ा दुर्भाग्यपूर्ण है कि जो नीति चल रही है, जिस प्रकार से आउटसोर्स में हज़ारों बच्चे और लोग काम कर रहे हैं, उनका जो भविष्य है वो सुरक्षित नहीं है।
और एक इस पे बहुत जल्दी नीति बनानी चाहिए थी सरकार को। चार साल का समय खराब हो चुका है और जो भी लोग इसमें काम कर रहे हैं इतने सालों से, उनका जो भविष्य का कोई, ये कभी कोई कंपनी चली जाती है, कोई संस्था चली जाती है, उनको निकाल दिया जाता है। तो इसके लिए आने वाले समय में इस सरकार को भी सोचने की आवश्यकता है। जो आने वाले में अगली सरकार होगी उनको भी इसके बारे में सोचना पड़ेगा कि किस प्रकार से जो आउटसोर्सिंग पे जो लोग काम कर रहे हैं वो हिमाचल प्रदेश के लोग हैं, बच्चे हैं, उनको किस प्रकार से इनके चुंगल से बचाया जाए और उनको जो मिनिमम सैलरी की वो डिमांड कर रहे हैं कि मिनिमम वेजेस उनको भी मिलने चाहिए, उसमें सरकार का इंटरवेंशन होना चाहिए। ये एक बहुत बड़ी समस्या है, हज़ारों के संख्या में लोग आउटसोर्स पे काम कर रहे हैं। लेकिन ये सरकार मुझे लगता है अब चार साल बाद अब होश में आई है, जब लोगों ने इनको एक डोज दिया है, लोकतंत्र का ये डोज है। अब मुझे लगता है कि ये ज़ीरो होने की वजह से अब ये थोड़ा सा समझने की कोशिश कर रहे हैं। पर मैं समझता हूँ कि अब समय निकल चुका है, अब चार छः महीने की ये सारी सरकार है, अब ये क्या करेंगे, कितने फैसले होंगे, कितने ज़मीनी स्तर पर उतरेंगे, कितने लोगों को फ़ायदा होगा, ये अपने आप में एक बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क है।